हाय फ्रेंड्स, मैं सत्या और सत्या स्टडी जंक्शन में आपका स्वागत है और मैं आज आपके लिए केस लेकर आई हूँ L L B third year second semester का, जो कि संपत्ति अंतरण एवं सुखाधिकार अधिनियम transfer of property and easement act से रिलेटेड है। केस, यह केस पांचवा केस है और केस है Kanji Manjhi appellant versus trustee of port of Bombay respondent उत्तरार्थी। इस केस का रेफरेंस है 1963 एस सी 268 और जिसका सब्जेक्ट था Bombay rent hotel and lodging house rates control act 1947 की धारा फोर वन और धारा फोर फोर ख एवं संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 106 पर यह केस आधारित है। इस केस का फैक्ट है 1924 में पोर्ट ऑफ बॉम्बे के न्यासियों ने, न्यासी मतलब ट्रस्टी, ने एक हाजी बंदर माना गांव सेवरी में जमीन 10 वर्षों के लिए एक भागीदारी फर्म को पट्टे पर इस शर्त के साथ, दोस्तों भागीदारी मतलब पार्टनरशिप, फर्म को पट्टे पर इस शर्त के साथ दी कि फर्म अपने स्वयं के खर्चे पर छः माह के भीतर ट्रस्टियों द्वारा चिन्हित जगह पर भवन बना सकते हैं या निर्माण कर सकते हैं। उस पट्टे में यह शर्त भी शामिल थी कि पट्टे की अवधि की समाप्ति के तीन महीने के भीतर पट्टेदार यानी कि लीजी निर्मित भवन को वहां से हटा लेंगे, जो बन, उनके द्वारा भवन बनाया गया उसे वह हटा लेंगे। जब तक वे इसे नहीं हटाएंगे तब तक वह तीन माह का किराया देंगे और यदि तीन माह के भीतर भी बिल्डिंग जो बनाया है उसे नहीं हटाए तो न्यासी यानी कि पट्टाकर्ता लीजी को यह अधिकार होगा कि वह भवन को स्वयं हटवा लेंगे या रहने देंगे या खर्च पट्टेदार से वसूलेंगे। भागीदारी फर्म यानी कि पार्टनरशिप फर्म ने एक भवन निर्माण कराया, किंतु पट्टे की समाप्ति पर क्या हुआ यह निश्चित नहीं है। 11 अगस्त 1942 को पोर्ट ऑफ बॉम्बे के न्यासियों को यानी कि ट्रस्टी को मोरेश्वर नारायण धोत्रे और रुस्तम आगरे को उस जमीन को व्यापार करने हेतु तीन सौ रुपया प्रति माह मंथली किराए पर पट्टे में दी। पट्टे की शर्त के अनुसार पट्टेदार भूमि में बनाया हुआ बिल्डिंग पर न तो परिवर्तन कर सकते हैं और न उस पर नया निर्माण किया जा सकता है। पट्टेदार पट्टाकर्ता की अनुमति से कर सकते हैं। नया निर्माण बिना पट्टाकर्ता की अनुमति से कर सकते हैं, परंतु भवन की मरम्मत करवा सकते हैं। उस पट्टे के अनुसार पट्टेदार पट्टाकर्ता के एक माह के लिखित नोटिस पर भूमि पर निर्मित पूरे भवन को हटाकर खाली कब्जा पट्टाकर्ता को प्रदान कर दिया जाएगा। 28 फरवरी उन्नीस मोरेश्वर नारायण धोत्रे और रुस्तम आगरे ने ज्वाइंट में अपने पट्टे पर प्राप्त अधिकार रूपजी राज और Kanji Manjhi को बाईस हजार पाँच सौ रुपये में ज्वाइंट राइट्स यानी कि समूनिर्देशित कर दिया। 25 जनवरी 1950 को पोर्ट ऑफ बॉम्बे ने न्यासियों यानी कि बॉम्बे के ट्रस्टियों ने रूपजी राज और Kanji Manjhi को उस भूमि के खाली कब्जे की मांग करते हुए लिखित सूचना भेजी कि 28 फरवरी 1950 तक उस भवन को कब्जा मुक्त कर दिया जाए, यानी कि खाली कर दिया जाए। और उस लिखित सूचना के पालन न किए जाने पर पोर्ट ऑफ बॉम्बे के ट्रस्टियों द्वारा कब्जे से बेदखली हेतु फाइल किया जाएगा, यानी कि संस्थित किया जाएगा। केस ट्रायल कोर्ट में जाता है और अपीलियंट द्वारा न्यायालय के समक्ष, कोर्ट के समक्ष एलिगेशंस यानी कि अभिकथन दिए जाते हैं, जो कि पहला रहता है 25 जनवरी 1950 को जारी नोटिस अवैध है क्योंकि केवल Kanji Manjhi को यह नोटिस भेजा गया था। रूपरी, रूपजी राज के विधिक उत्तराधिकारी लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स को नहीं, क्योंकि रूपजी राज की डेथ हो चुकी थी। इस केस में पक्षकारों का नॉन ज्वाइंडर असंयोजन किया गया है। यह केस लघुवाद न्यायालय यानी कि स्मॉल कॉज कोर्ट के क्षेत्राधिकार में आता है, क्योंकि उन पर Bombay rents hotel and lodging house rates control act 1947 पर लागू होता है। यह केस इस अधिनियम की धारा चार चार ख के अंतर्गत होगा, न कि धारा चार एक से विनियमित होगा, मतलब गवर्न्ड होगा। विचारण न्यायालय में अपीलार्थी के उन तर्कों को अस्वीकार करते हुए अपीलियंट के पक्ष में निर्णय दिया जाता है। उसके बाद यह केस हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय में जाता है और उच्च न्यायालय ने ट्रायल कोर्ट के निर्णय को स्थापित यानी कि रिस्टोरिंग करते हुए अपील खारिज कर दिया जाता है। उसके बाद यह केस उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम के सुप्रीम कोर्ट में जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने भी उस भूमि पर पोर्ट ऑफ बॉम्बे के ट्रस्टियों का पूर्ण अधिकार होगा, इसलिए पट्टे के विनियमन के दौरान, रेगुलेशन के दौरान वह संपत्ति पूर्णतः सरकार की संपत्ति हो जाएगी और अपील खारिज कर दी जाती है।
दोस्तों, इस केस का प्रतिपादित सिद्धांत है, उक्त किराएदारी में सभी पक्षकारों को नोटिस देना आवश्यक नहीं है। और नेक्स्ट है Bombay rents hotel and lodging house rates control act 1947 सरकारी भवन की भूमि पर लागू नहीं होगा। तो दोस्तों, इस तरह यह केस समाप्त होता है और आपको केस डिस्कशन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।